Hello everyone, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NIOS class 10th business studies subject जिसका कोड 215 है। आज की इस वीडियो में हम लोग सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं इस सब्जेक्ट के रिलेटेड। उसके बाद जो है क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या रहेगा वो भी डिस्कस करेंगे, किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं। उसी के बेस पर जो है आपके इम्पॉर्टेंट Question Answers भी जो है मैं इसी वीडियो में आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ। चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी और भी वीडियोस जब हमारे चैनल पे आती है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है। बेल नोटिफिकेशन भी जो है आप लोग ऑन कर लेना ताकि आप लोगों को आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके लिए ही बेनिफिट रहने वाला है। ठीक है, तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। TMA का 40% सिलेबस जो है पहले आपको पढ़ना पड़ता था, यानी कि टोटल लेसन्स जो है 8 है। ठीक है, ये चैप्टर्स आपको पहले पढ़ने पड़ते थे TMA के। ठीक है, तो अब इसको क्या करना है, आपको स्किप कर देना है। क्यों? क्योंकि इसमें से सिर्फ आपके TMA के क्वेश्चन ही जो है पूछे जाते हैं। ठीक है, यहाँ से एग्जाम में आपके क्वेश्चन आने वाले नहीं हैं। अब यहाँ पे आएगा क्या, पब्लिक एग्जामिनेशन 60% सिलेबस जो है अब आपको पढ़ना पड़ेगा। टोटल नंबर ऑफ लेसन्स जो है 13 चैप्टर्स हैं। इन्हीं चैप्टर्स पे क्या करना है, आपको स्पेशली फोकस करना है और हमने भी इसी चैप्टर्स को फोकस करके ही जो है Important Question Answers टीचर्स के थ्रू जो है रेडी करवाए हैं ताकि आप लोग अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर पाओ। ये जो चैप्टर्स आपको दिख रहे हैं इसे भी आपको जो है स्किप करना है। ठीक है, फॉलो क्या करना है, सिर्फ पब्लिक एग्जामिनेशन वाले जो चैप्टर्स हैं इन्हीं पे फोकस करना है अच्छे से, और इसी चैप्टर्स के बेस के ऊपर जो है आपका पूरा Important Question Answer रेडी करवाए गए हैं ताकि आपके एग्जाम में काफ़ी आने के चांसेस रहेंगे। अगर इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लिया तो आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आने वाले हैं। ठीक है, टोटल आपका 100 मार्क्स का जो है थ्योरी पेपर रहने वाला है। टाइमिंग जो है 3 आवर्स आपको दिए जाएंगे। ठीक है, अब किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाने वाले हैं एग्जाम में, तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप यानी कि एमसीक्यू जो है 1 मार्क के क्वेश्चन रहेंगे, टोटल 20 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे पर क्वेश्चन जो है 1 मार्क करके रहेगा। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में क्या है, with 2 sub point of 1 mark each के साथ जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे, फिलिंग द ब्लैंक्स रहेंगे, ट्रू फॉल्स रहेंगे, वन वर्ड आंसर, ठीक है, बेस्ट आंसर टेस्ट जो है पूछे जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 15 रहेंगे जो कि आपके पर क्वेश्चन 2 मार्क्स करके रहने वाले हैं। ठीक है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स जो है टोटली आपको 6 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और ये पर क्वेश्चन 2 मार्क्स का रहने वाला है। ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स जो है सेम 6 मार्क्स के आपके रहेंगे, सॉरी 6 क्वेश्चन टोटली पूछे जाएंगे जो कि पर क्वेश्चन 3 मार्क्स करके रहेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स में आपके 4 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि पर क्वेश्चन जो है 5 मार्क्स का आपका रहने वाला है। टोटली आपका जो है थ्योरी का पेपर थर्टी, सॉरी, 100 मार्क्स का रहेगा। 33% जो है आपको लाने हैं तभी जा करके आप अपने एग्जाम में पास हो पाएंगे, ठीक है। I hope इतना जो डाउट आपके मन में हमेशा रहता है वो मैंने क्लियर कर दिया इस वीडियो में। और कोई भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अभी यहाँ पे कौन सा मॉड्यूल जो है कितने मार्क्स वेटेज में आने वाला है ये भी आप देख सकते हो। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं Important Question Answers। अब यहाँ पे जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो है आपके ये वन मार्क्स में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं मैम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कैसे करना है। देखो अब यहाँ पे जब आप क्वेश्चन नंबर वन लिख रहे हो, यहाँ पे और ऑप्शन भी दिया है, अगर ऊपर वाला आ रहा है ऊपर वाला लिख लो, नीचे वाला आ रहा है तो नीचे वाला आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अब लिखना कैसे है कि क्वेश्चन भी आप लिख रहे हो, आंसर भी आप लिख रहे हो, ठीक है। इससे क्या है, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, अदरवाइज कुछ नहीं। क्वेश्चन क्या करना है आपको नहीं लिखना है, क्वेश्चन नंबर वन लिख रहे हो तो आपको क्या करना है, आंसर नंबर वन दे करके उसके बाद जैसे कि यहाँ पे A B C D option दिया है, जो कि यहाँ पे ए ऑप्शन राइट है, ठीक है। अब आप लोग गलती क्या करते हो, ए ऑप्शन लिख करके छोड़ दिया तो टीचर को कैसे समझ में आएगा, है ना। जब ए ऑप्शन दिया है साथ में ये, तो ये भी पूरा का पूरा आंसर आपको लिखना है, ठीक है। अगर गलती करोगे तो आपके मार्क्स कट होंगे। जहाँ जहाँ पे आपको और का ऑप्शन क्वेश्चन पेपर में नज़र आएगा वहाँ पे आपको दो क्वेश्चन दिए जाते हैं, चाहे आप वन कर लो चाहे आप टू कर लो, कोई एक ही करना है, दोनों के दोनों आपको नहीं करने हैं, ठीक है। अनदर सब्जेक्ट के लिए भी जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर से कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा। तो क्या है, आप लोग अच्छे तरीके की प्रिपरेशन कर पाओगे और एग्जाम से जो है बहुत अच्छे मार्क्स लेकर के आ पाओगे। हमारे जितने भी नोट्स हैं ये सभी Important Question Answers हैं जो कि NIOS के एक्सपर्ट टीचर्स द्वारा रेडी करवाए जाते हैं। अनदर और भी कोई सब्जेक्ट अगर आपको चाहिए तो वो भी सब्जेक्ट हमारे चैनल पे आपको अवेलेबल मिल जाते हैं, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हो चाहे हिंदी मीडियम से हो, आपको दोनों ही लैंग्वेजेस पे जो है हमारे पास क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे, जो कि आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके एक अच्छा एग्जाम में मार्क्स लेकर के आ पाओगे। अनदर कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जिसने ये सब्जेक्ट ले रखा है उनके साथ चैनल ज़रूर से शेयर कर देना। और अगर आप लोग भी अभी तक हमारे चैनल पे नए हो, चैनल सब्सक्राइब करके रखो ताकि आप लोग अपने एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर पाओ, ठीक है। दूसरों के साथ शेयर ज़रूर से किया करो। अगर वीडियो हमारी आपके लिए हेल्पफुल रहती है, चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक शेयर ज़रूर से कर देना ताकि हमारी वीडियो से हेल्प लेकर के दूसरे बच्चे भी अपनी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर पाएँ। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। ये जितने भी आपको क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं ये सभी आपके जो हैं न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके ये क्वेश्चन आंसर्स है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो हैं बोलते हैं मैम हमें न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है क्वेश्चन आंसर्स चाहिए, तो ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है। और जो बच्चे चाहते हैं कि हमें इनकी पीडीएफ मिल जाए, हमें यूट्यूब चैनल से नोट्स नहीं बनाने, तो आप इस दिए गए नंबर से हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट करके इसकी पीडीएफ भी जो है नॉर्मल सी फ़ीस आपको पे करनी पड़ती है। उसके बाद जो है आफ्टर पेमेंट इमीडिएटली आपको जो है ये पीडीएफ दे दी जाती है। उसके बाद जो है आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। और जो बच्चे यूट्यूब से पढ़ रहे हैं उनको यूट्यूब से ही दिक्कत नहीं है, तो आप यूट्यूब से पढ़ो। जिनको फ्री चाहिए वो यूट्यूब फॉलो करें, जिनको फ़ीस पे करके लेने में दिक्कत नहीं है आप फ़ीस पे करके भी ले सकते हो, ठीक है। अब फिलिंग द ब्लैंक्स में क्या करना है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, सिर्फ यहाँ पे आंसर दिया आपने, ठीक है, और आंसर लिख दिया, लेकिन आपको यहाँ पे डैश बना करके फिर लिखना है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि यहाँ पे दो डैश दे दी है लेकिन आपने दोनों आंसर सेम करके लिख दिए, तो टीचर्स को थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रख करके जो है बनाना है। प्लस यहाँ पे देखो आंसर्स भी दिए हुए हैं, ठीक है। ये मत सोचना कि मैम ने यहाँ पे आंसर्स ऐड नहीं किए, यहाँ पे आंसर्स के साथ ही आपको नोट्स जो है दिए जाते हैं। और भी अगर किसी सब्जेक्ट के आपको चाहिए नोट्स, सबसे पहले बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि कमेंट करते साथ ही बोलते हैं कि मैम वीडियो डाल दो। कमेंट करते साथ ही तो कोई भी टीचर आपको वीडियो नहीं डाल सकता है ना, तो थोड़ा टाइम आपको भी वेट करना पड़ता है। और जिनको ज़्यादा जल्दी है आप फीस पे करके भी ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ट्रू और फॉल्स, जहाँ राइट होगा वहाँ ट्रू लिखना है, जहाँ गलत होगा आपको फॉल्स लिखना है, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको आंसर्स के साथ सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बोलते हैं कि मैम आंसर्स उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वीडियो को विदाउट स्किप किए देखा करें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जो हैं आधी वीडियो देखते हैं आधी वीडियो देखते ही नहीं हैं, और देखते भी हैं तो ना तो चैनल शेयर करते हैं दूसरे के साथ और ना ही सब्सक्राइब करते हैं। चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया करो, वीडियो अच्छी लगती है, हेल्प मिलती है, चैनल लाइक भी कर दिया करो, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। One word one sentence answer. अब कोई अगर क्वेश्चन ऐसा है जिसमें वन वर्ड में आप आंसर दे पा रहे हो, ठीक है, तो आप वन वर्ड में लिखो, देख सकते हो यहाँ पे। और अगर आपको वन सेंटेंस में आता है तो आप वन सेंटेंस पे भी जो है इसका आंसर लिख सकते हो, ठीक है। क्योंकि काफ़ी बार क्या है, स्टडी सेंटर पे टीचर्स से अगर आप पूछते हो तो वो आपको बताते नहीं है, तो आप लोगों को भी परेशानी होती है, तो जिसकी वजह से मैंने सारी डिटेल्स इस वीडियो में डाल दी है। बेस्ट टेस्ट आंसर्स भी अगर पूछे जाएंगे किसी भी तरीके के क्वेश्चन, तो आप लोग अच्छे तरीके से इसके आंसर्स करके आ पाओगे, कोई भी आंसर आपसे ना छूटे, उस तरीके से जो है ये नोट्स रेडी करवाए गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, ये आपके टू मार्क्स के क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाएंगे, ठीक है। नोट डाउन कर लो, अगर आपने कॉपी पेन लेकर के हमेशा बैठा करो ताकि नोट्स बनाने में आपको दिक्कत ना आए, क्योंकि एग्ज़ाम आपके बहुत ही पास हैं।
बहुत सारे बच्चे बोलते हैं वीडियो थोड़ी हेजी आती है, तो देखो आप क्वालिटी थोड़ी बेस्ट करके देखोगे तो आपको हेजी नहीं आएगी, ठीक है। और कहीं थोड़ा ज़्यादा लग रहा है कि आपको दिक्कत आ रही है तो आप पूछ सकते हो, आपको जो है कमेंट सेक्शन में मैं बता दूंगी। और कोई भी डाउट अगर आपके मन में ऐसा है जो आपको डाउट लग रहा है, दिक्कत आ रही है, तो आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। अगर वहाँ पे रिस्पॉन्स मिल जाए जल्दी तो अच्छी बात है, नहीं तो आप दिए गए नंबर से आप कंटिन्यू कॉल नहीं किया करो। आप लोग WhatsApp पे आप अपने वॉइस लीव कर दो या मैसेज लीव कर दो, आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा, ठीक है। शॉर्ट Question Answers, अब शॉर्ट Question Answers जो कि आपके हो सकते हैं थ्री मार्क्स में जो है टीचर्स पूछें, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आप लोगों का डाउट रहेगा कि मैम इसमें तो ये पिक्चर है, तो आप पिक्चर के थ्रू भी अगर एक्सप्लेन कर पाओ शॉर्ट जो क्वेश्चन रहते हैं तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। एंड अदर सब्जेक्ट्स के लिए जो है आप चैनल सब्सक्राइब कर लेना। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी तक अपलोड हुए हैं, उनके जो प्लेलिस्ट है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। अगर आपके सब्जेक्ट वहाँ पे अपलोडेड हैं तो आप देख करके बना सकते हैं, अगर अपलोडेड नहीं है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कौन से कौन से सब्जेक्ट्स के जो है नोट्स चाहिए। जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाएगा उतनी जल्दी जो है हमारी वीडियोस आपके लिए आ जाएगी, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सोचते हैं मैम अभी कमेंट कर दिया तो अभी साथ ही साथ वीडियो अपलोड हो जाए, तो ऐसा नहीं होता है, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और अगर आपको दिक्कत है ज़्यादा कि जल्दी चाहिए ही, तो आप फ़ीस को पे करके भी जो है ये नोट्स आप ले सकते हैं। नॉर्मल सी फ़ीस है, आप नॉर्मल सी फ़ीस को पे करके जो है आप ले सकते हो अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट ही नहीं करी, बहुत मतलब बच्चे ऐसे हैं जिनको बुक्स नहीं मिली जिसकी वजह से वो लोग अपनी पढ़ाई नहीं कर पाए। और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको बुक्स मिलने के बावजूद उनको समझ नहीं आ रहा कैसे पढ़ना, और अगर समझ आ भी रहा है तो आप लोग क्या करते हो, एग्ज़ाम टाइम की डेट का वेट करते हो। तो ये आप गलती करते हो जिसकी वजह से हज़ारों NIOS स्टूडेंट्स जो है फेल होते हैं। क्योंकि अगर प्रिपरेशन आपकी अच्छी नहीं है, आप लोग शॉर्टकट तरीका यूज़ करोगे तो आपको फेल होना पक्का है। तो ऐसी गलती आप लोग ना करें। अब जैसे कि यहाँ पे डिफरेंस बिटवीन पूछा गया है, तो आपको ये जो टेबल है बनाना है, उसके बाद जो है आपको हेडिंग देनी है, then उसके बाद जो है पॉइंट्स लिखने रहेंगे, ठीक है। काफ़ी बार होता है कि टू पॉइंट्स थ्री पॉइंट्स दे दे, इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन दे सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, चीज़ों को रट के नहीं जाना, रटोगे भूल जाओगे। दूसरी बात यह है, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम क्वेश्चन पेपर जो है हम सॉल्व कैसे करें, ठीक है। तो सॉल्व आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ये करना है, क्वेश्चन पेपर आपको पढ़ने के लिए फिफ्टीन मिनट्स का टाइम दिया जाता है। अच्छे से उसे पहले रीड कर लो, जो क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से आते हैं पहले उसको टिक मार्क कर लो कि हाँ मुझे ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आता है, मैं इजीली इस क्वेश्चन को कर पाऊंगा, ठीक है, या कर पाऊंगी। तो आप लोग पहले उस क्वेश्चन को करो। सेकेंड राउंड में वो क्वेश्चन करने हैं आपको जो क्वेश्चन आपको थोड़े बहुत आते हैं, थोड़े बहुत आते हैं, अच्छे से लिख पाएंगे लेकिन, ठीक है। तो सेकंड राउंड में वो क्वेश्चन आपको करने हैं। थर्ड राउंड में वो क्वेश्चन आपको करने हैं जो क्वेश्चंस आपको बिल्कुल भी नहीं आते हैं, ठीक है। उससे क्या है, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, जो क्वेश्चन आते हैं आप लोग अच्छे तरीके से करके आ पाओगे। अब यहाँ पे डिफरेंस बिटवीन है, टेबल बनाना है, फिर ही आपको लिखना है, हेडिंग ज़रूर से देनी है। यहाँ पे आपको one two three four five six, six points दिए हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे हो सकता है फोर पॉइंट्स दे दे, थ्री पॉइंट्स दे दे, ऐसा भी आपको दे सकते हैं, ठीक है। तो पूरे याद कर लेना, ऐसा ना हो कि पूरे याद ना हो और आप जाके छोड़ के आ जाओ, आता हुआ क्वेश्चन भी आप लोग छोड़ के आते हो। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अनदर और भी जो है वीडियोस हमारे चैनल पे जल्दी आ जाएंगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एग्ज़ाम के लिए परेशान हो रहे हैं। जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाएगा उतनी जल्दी जो है हमारे चैनल पे वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी। अगर कुछ सब्जेक्ट की नहीं भी आ रही हैं तो आप जो है फ़ीस को पे करके ले सकते हो, क्योंकि थोड़ा हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लेट हो जाए, लेकिन ये है कि एग्ज़ाम से पहले पहले आपके मिल जाएंगे। और जिनको ज़्यादा जल्दी रहती है वो स्टूडेंट फ़ीस को पे करके ये नोट्स ले सकते हो आप। हर एक सब्जेक्ट के आपको जो है नोट्स अवेलेबल मिलते हैं हमारे चैनल पे, जो कि नॉर्मल सी फ़ीस में आपको मिल जाएंगे और आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर पाओगे। I hope अभी तक जितनी भी वीडियोस हमारी आई हैं आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होंगी, हेल्पफुल रहती है। चैनल सब्सक्राइब कर दिया करो, लाइक ज़रूर से किया करो, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है ताकि अनदर और भी वीडियोस आपके लिए ऐसे ही आते रहे, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जो डिमांड तो करते हैं चीज़ों की, लेकिन ना तो आप वो लोग उसको ज़्यादा अच्छे से देखते हो या फिर आप आधी चीज़ें देख करके लीव करते हो, ठीक है। अब आप लोग चाहते हो कि एग्ज़ाम के साथ ये जो एक्सप्लेनेशन भी आए। अब देखो कोई भी टीचर जो मेहनत कर रहे हैं तो उनकी फ़ीस तो एटलीस्ट होती ही है, ठीक है। तो आप लोग फ़ीस पे करना ही नहीं चाहते तो फिर टीचर्स अगर हम रखें भी तो वो टीचर्स को भी जो है हमें अलग से फ़ीस पे करनी पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप लोगों को चाहते हो कि आप लोगों को एक्सप्लेनेशन के साथ चीज़ें आए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर सपोर्ट करोगे आप सभी स्टूडेंट्स तो हमारे चैनल पे भी जो है हम लोग टीचर्स रखवा के आपके लिए एक्सप्लेनेशन के साथ वीडियोस लेकर के जितनी जल्दी आएगी उतनी जल्दी हम लोग लाएंगे, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स, ये क्वेश्चंस जो है आपके फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। अच्छे तरीके से इसकी प्रिपरेशन कर लेना ताकि कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो अगर आ जाए तो आप छोड़ करके नहीं आओगे। क्वेश्चन समझ लिया तो आंसर आप लोग इजीली करके आ पाओगे। चीज़ों को रटना नहीं है, रट के जाओगे भूल गए तो आपके मार्क्स वहीं पे कट हो जाएंगे। चीज़ों को समझ के जाओगे, नहीं भी आ रहा है बना के आप लिख के आ सकते हो, आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि current deposit account, saving bank accounts, यहाँ पे भी दो तीन जो है पॉइंट्स पूछ सकते हैं। काफ़ी बार होता है कि फाइव पॉइंट्स भी आपसे जो है पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी है अच्छे तरीके से।
तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। Telegram channel, WhatsApp channel की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे भी काफ़ी सारी अपडेट्स आपको मिलती हैं, वहाँ पे भी आप लोग ज़रूर से ज्वाइन हो जाना। वहाँ पे भी आप लोगों के लिए काफ़ी सारी जो है इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मिल जाती हैं आपको, जिससे कि आप लोगों के एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प हो जाती है, ठीक है। और चैनल जो है सब्सक्राइब कर लेना ताकि अनदर कोई भी वीडियो अगर आए तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप अच्छे प्रिपरेशन के साथ अपने एग्ज़ाम को क्लियर कर पाओगे। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक की प्रिपरेशन स्टार्ट ही नहीं करी, क्योंकि वो लोग एग्ज़ाम डेट का वेट करते रहते हैं। एग्ज़ाम डेट का वेट करते रहोगे, टाइम पास आ जाएगा, लास्ट में देखोगे प्रिपरेशन भी नहीं हुई और फेल हो गए, नेक्स्ट टाइम फिर से आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। तो थर्टी थ्री परसेंट लाने रहते हैं आपको और अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर लेते हो अगर इन नोट्स को, तो आराम से आपके जो है मार्क्स इजीली आ जाएंगे। I hope आप लोगों के लिए जितने भी नोट्स अभी तक हमने दिए हैं हमारे चैनल पे, वो सभी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे होंगे। हेल्पफुल रहते हैं तो चैनल लाइक ज़रूर से करो, दूसरे के साथ शेयर करो और सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और अगर कोई भी अनदर सब्जेक्ट्स के भी नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट करके नॉर्मल सी फ़ीस को पे करके आप ले सकते हैं। जिनको भी नोट्स की पीडीएफ चाहिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, नॉर्मल सी फ़ीस को पे करके आप ले सकते हो। Contact number eight two five zero one two nine nine two zero, H K N I S information channel का ये नंबर है। यहाँ से आप कांटेक्ट करके फ़ीस को पे करके नोट्स ले सकते हैं, इमीडिएटली आपको मिल जाएंगे। कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे आप इंग्लिश मीडियम से हो, हिंदी मीडियम से हो, आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी मिल जाएगी। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी होगी। Thanks for watching our video.